Hey welcome back friends, आप देख रहे हैं हमारा युटुब चैनल UTT Network। तो आज हम बात करेंगे बीए सेकंड ईयर के एजुकेशन पेपर फर्स्ट के बारे में। तो बिल्कुल समय को देर ना करते हुए हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर two है, LongAnswer है यहाँ पे हमारा ये। तो शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति की विशेष विस्तार पूर्वक व्याख्या कीजिए। एक शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान विषय की क्या उपयोगिता है, अथवा शिक्षा मनोविज्ञान को परिभाषित कीजिए। शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान किस प्रकार उपयोगी है, स्पष्ट कीजिए। अथवा शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा व मनोविज्ञान में क्या संबंध है, कक्षा शिक्षण में शिक्षा मनोविज्ञान किस शिक्षकों की सहायता करता है, अथवा शिक्षा मनोविज्ञान ने शिक्षा के क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन किए हैं, इस कथन के संदर्भ में शिक्षा मनोविज्ञान का महत्व स्पष्ट कीजिए। अथवा शिक्षा मनोविज्ञान को परिभाषित कीजिए। शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान की उपयोगिता व महत्व पर प्रकाश डालिए। अथवा शिक्षा मनोविज्ञान की उपयोगिता पर प्रकाश डालते हुए बताइए कि शिक्षा में मनोविज्ञान द्वारा क्या-क्या परिवर्तन हुए हैं। तो ये दोस्तों बहुत ही important, very very important question है यहाँ पे ये, और ये इतनी तरीके से आप यहाँ पे एग्जाम में पूछ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे इसका उत्तर। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं, शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की एक शाखा है। शिक्षा मनोविज्ञान दो शब्दों के योग से बना है, शिक्षा व मनोविज्ञान। शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान का व्यवहारिक रूप है, जिसके अंतर्गत शिक्षा की प्रक्रिया में मानव व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। परिभाषा स्किनर के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान अपना अर्थ शिक्षा से, जो कि सामाजिक प्रक्रिया है, और मनोविज्ञान से जो व्यवहार संबंधी विज्ञान है, ग्रहण करता है। क्रो व क्रो के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्ति के जन्म से वृद्धावस्था तक सीखने के अनुभवों का वर्णन व व्याख्या करता है। शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति, इसके बारे में बात करेंगे। शिक्षा मनोविज्ञान एक स्वतंत्र अनुशासन है। इसकी प्रकृति को वैज्ञानिक माना गया है। शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ स्पष्ट करता है कि मनोविज्ञान के सिद्धांतों का प्रयोग शिक्षा के क्षेत्र में किया जाता है। मनोविज्ञान की सहायता से सीखने के नियम, सिद्धांत, ध्यान, स्मरण आदि पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांतों, शिक्षण व शैक्षिक मूल्यांकन आदि के संबंध में वैज्ञानिक सिद्धांतों व नियमों का निरूपण किया जाता है। इस प्रकार अध्ययन पद्धति के दृष्टिकोण से मनोविज्ञान की भांति शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति वैज्ञानिक है।
अब हम बात करेंगे यहाँ पे एक शिक्षक को शिक्षा मनोविज्ञान की उपयोगिता। क्या चीज़? एक शिक्षक को शिक्षा मनोविज्ञान की उपयोगिता। तो शिक्षा सिद्धांत कोई पृथक न होकर मनोविज्ञान ही है तथा शिक्षक जो कुछ करता है एवं करने के लिए कहता है उसे क्रियान्वित करने के लिए मनोविज्ञान का सहारा लेना ही आवश्यक है। अतः हम शिक्षा मनोविज्ञान के महत्व को अध्यापक, छात्र, असमी असीमितात्मक समाज सुधारक तथा शिक्षा सिद्धांत को निम्न प्रगति से स्पष्ट कर सकते हैं। तो फर्स्ट हेडिंग है यहाँ पे बालक को बालक समझकर शिक्षा देना। बालक को बालक समझकर शिक्षा देना। बाल केंद्रित शिक्षा को महत्व देकर इस विज्ञान ने बालक को महत्व देकर बालक की रुचि, अवस्था और क्षमता के अनुसार पाठ्यक्रम तथा शिक्षा विधियों का निर्माण किया है। इससे पूर्व शिक्षा पूर्णतया सैद्धांतिक थी, जिसमें सिद्धांत थे, मुख्यतः बालक को गौण स्थान प्राप्त था। सेकंड हेडिंग है यहाँ पे शिक्षण विधियों में परिवर्तन। तो इससे प्राचीन रहने की पद्धति तथा पाठ्यपुस्तक विधि और व्याख्यान विधि बालक के मार्ग का एक हानिकारक मार्ग बताया है। इसके स्थान पर बल द्वारा सीखना, क्रिया द्वारा सीखना, व्यवहार द्वारा सीखना, निरीक्षण और भ्रमण द्वारा सीखना, शिक्षा में ऐसे पद्धतियों का निर्माण किया जो संपूर्ण में प्रयोग की जाती हैं, जैसे मॉन्टेसरी प्रणाली, योजना पद्धति, डाल्टन प्रणाली तथा भारत में बेसिक शिक्षा प्रणाली आदि। थर्ड हेडिंग है यहाँ पे व्यक्तिगत भिन्नता के सिद्धांत का महत्व। व्यक्ति की विभिन्नताओं के आधार पर पाठ्यक्रम में विभिन्नता तथा बहुउद्देशीय इसका लक्ष्य है। डेविस ने लिखा है, अनेक वैधानिक परीक्षणों से शिक्षा मनोविज्ञान के छात्रों की क्षमताओं, ज्ञान का विकास तथा परिपक्वता को समझने में सहयोग दिया है। फोर्थ हेडिंग है यहाँ पे समय सारणी। इस विज्ञान ने शिक्षा के समस्त स्तर पर समय सारणी का प्रयोग अवश्य बताया है। यह बताते हुए कि समय सारणी में विषयों का क्रम कठिन और सरल के आधार पर होना चाहिए। इसके साथ ही मानसिक कथन, अवधान केंद्रित करने के उपाय बताकर समय सारणी का महत्व स्पष्ट किया है। फिफ्थ हेडिंग है यहाँ पे पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं को महत्व, यानी कि वर्तमान समय में प्रत्येक विद्यालय में पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं को महत्व देना, बालक के वास्तविक विकास में खेलकूद, विभिन्न प्रकार की शैक्षिक प्रक्रिया को स्पष्ट करना है। सिक्स हेडिंग है अनुशासन में महत्वपूर्ण परिवर्तन। इस विज्ञान ने शारीरिक दंड की अपेक्षा अनुशासन को महत्वपूर्ण सिद्धांत माना है। इसके आत्मिक सिद्धांत को अपनाए जाने के लिए प्रेरित किया है। सेवेंथ यहाँ पे हेडिंग है मूल्यांकन को महत्व।
विभिन्न प्रकार के मूल्यांकन को महत्व देकर ऐसे बहुत से अनुसंधान इसमें प्रस्तुत किए हैं जिससे बालकों के बुद्धि विषय का ज्ञान प्राप्त किया जाता है। इसके लिए उपलब्धि परीक्षा को जन्म दिया। सामाजिक दृष्टि से विभिन्न प्रकार की व्यक्तिगत और सामाजिक समस्याएँ जैसे बाल अपराध, मानसिक रूप से पिछड़ा होना इत्यादि के लिए शिक्षा मनोविज्ञान एवं वरदान सिद्ध हुआ। एट हेडिंग है यहाँ पे क्रिया द्वारा शिक्षा। सीखने में करके सीखना, लर्निंग बाय डूइंग को महत्व दिया गया। जो कार्य बालक करके सीखता है वे मानसिक संस्कार के रूप में जुड़ जाते हैं और सदा व्यवहारिक जीवन में काम देते रहते हैं। यह सिद्धांत आज की शिक्षा का महत्वपूर्ण अंग बन गया है। यह भी मनोविज्ञान की देन है। नाइन हेडिंग है यहाँ पे समाज के प्रतिनिधि के रूप में स्कूल का स्थान। वर्तमान नवीन शिक्षा में इस बात का पूर्ण प्रयास किया जाता है कि स्कूल समाज का लघु रूप है जिससे बालक का समाजीकरण हो सके, समाज में अपने कार्यों और विचारों को ग्रहण कर सके। टेन हेडिंग है यहाँ पे निर्देशन शिक्षा। निर्देशन शिक्षा तो आधुनिक युग में, आधुनिक युग में छात्र को कुशल निर्देशन की आवश्यकता होती है। इस कार्य का संपादन मनोविज्ञान के ज्ञान के सहारे ही किया जाता है। इससे शिक्षक उपलब्ध साधनों तथा स्रोतों की पूरी पूरी सूचना प्राप्त करते हैं तथा तथ्यों के संकलन द्वारा छात्रों की योग्यताओं तथा विशेषताओं के साथ समन्वय करना मनोविज्ञान के ज्ञान के अभाव में संभव नहीं है। इलेवन सेट यहाँ पे हेडिंग है शारीरिक दंड का विरोध। मनोविज्ञान शिक्षा शास्त्री एवं शिक्षक मनोविज्ञान के अध्ययन के आधार पर इस निष्कर्ष पर पहुँचे हैं कि बालकों को वैसे तो किसी प्रकार का दंड नहीं देना चाहिए, शारीरिक दंड बालक के व्यक्तित्व के विकास में बाधक होता है। ट्वेल्व सेंटेंस ट्वेल्व है यहाँ पे हेडिंग खेल का महत्व। वर्तमान शिक्षा शास्त्री मनोविज्ञान इस तथ्य को स्वीकार करने लगे हैं कि खेल बालक की जन्मजात, स्वाभाविक एवं आनंदमय प्रवृत्ति है, अतः खेल को माध्यम बनाकर शिक्षा देनी चाहिए। इसके परिणाम स्वरूप आज शिक्षा जगत में मॉन्टेसरी शिक्षा पद्धति, किंडरगार्टन शिक्षा पद्धति, प्रोजेक्ट शिक्षा आदि का प्रचलन मनोविज्ञान की देन है। तेरहवीं हेडिंग है यहाँ पे पूर्ण ज्ञान को महत्व। पूर्ण ज्ञान को महत्व। पहले छात्रों को नवीन ज्ञान प्रदान करने के लिए बालकों के पूर्ण ज्ञान की जानकारी प्राप्त करने का कोई प्रयास नहीं करता था। मनोविज्ञान ने इस पर बल दिया कि पूर्व ज्ञान के आधार पर ही नवीन ज्ञान की जानकारी करना अधिक उत्तम है। स्टाउट के अनुसार शिक्षा सिद्धांत को मनोविज्ञान द्वारा प्रदान किए जाने वाले मुख्य सिद्धांत ये है कि नवीन ज्ञान का विकास पूर्ण ज्ञान के आधार पर किया जाना चाहिए।
फोर्टीन हेडिंग है यहाँ पे, रचनात्मक को महत्व। पहले शिक्षा प्रदान और सूचनात्मक थी। कक्षा में बालक श्रोता बने अध्यापक का व्याख्यान सुना करते थे। निष्क्रियता के कारण कक्षा का वातावरण नीरस होता था, परंतु मनोविज्ञान के प्रभाव ने शिक्षा के रचनात्मकता को विशेष महत्व दिया। अब अध्यापक इस बात का प्रयास करता है कि बालक को कुछ भी सीखे, करके सीखे। फिफ्टीन यहाँ पे हेडिंग है, शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करने में सहायक। शिक्षा मनोविज्ञान की सहायता से शिक्षा के उद्देश्यों को सरलता से प्राप्त किया जा सकता है। ड्रेवर ने लिखा है, मनोविज्ञान एक महत्वपूर्ण कारक है, हम शिक्षा की समस्याओं को शिक्षा मनोविज्ञान की सहायता से हल नहीं कर सकते। तो ये थी हमारे दोस्तों, यहाँ पे हमारा ये क्वेश्चन पूरा इसका आंसर हो चुका है। मिलेंगे नई वीडियो में, सभी दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि दोस्तों सीखेगा इंडिया तो जीतेगा इंडिया दोस्तों। और क्या करना है आपको, इस, इस जो क्वेश्चन है आपका, इसको दो तीन बार लगातार इसको सुनेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट आपके यहाँ पे माइंड में ये फिट हो जाएगा दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।